प्यार का दरिया बहाना है जिससे नफरत और अविश्वास का सब कीचड़ हट जाए। तो इन
दावे से कह सकती हूँ, अगर अमिताभ बच्चन जी के बाद आज किसी को इंडस्ट्री में मिलता है।
आपको लगता है मुसलमान आतंकवादी हैं?
Welcome दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या वायरल है, बदले बदले से सुर नजर आ रहे हैं। जी हाँ, मैं शेयर करूंगा आपके साथ कि किस वजह से मैंने ये बात कही। साथ ही साथ Dhruv Rathee के हवाले से अपडेट है, एलविश यादव के हवाले से अपडेट है, मुश्किलें बढ़ने वाली एलविश यादव की, साथ ही साथ कंगना रनावत की कुछ ऐसे बयान वायरल हैं जिस पर काफ़ी ट्रोलिंग चल रही है उनकी। साथ ही साथ शेयर करेंगे छोटे बड़े कई सारे अपडेट्स होने वाले इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश के चैनल को सब्सक्राइब और रीच के लिए लाइक शेयर कमेंट करना ना भूला करें। सबसे पहले अपडेट आपको Dhruv Rathee के हवाले से बताना चाहेंगे। बता दें किस तरीके से Dhruv Rathee की वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल है और अलग अलग हिस्सों में मैंने बताया किस तरीके से उनकी वीडियोस को रास्तों पर दिखाया जा रहा है, किस तरीके से प्रोजेक्टर लगा लगा के दिखाया जा रहा है, टीवी लगा लगा के दिखाया जा रहा है। मैंने ये सब कुछ दिखाया कि जो उनका लक्ष्य है उसको मुमकिन करने के लिए लोग उनका साथ दे रहे हैं, ऑपोजिशन पार्टी उनका साथ दे रही है। लगातार ऐसी अपडेट सामने निकल के आई। अब ये अपडेट देखिए, पिछली दो रिपोर्ट शेयर करी थी वेस्ट बंगाल से, जहां एक यूनिवर्सिटी के कैंपस में जो है वो इस तरीके के विजुअल्स देखने को मिले थे। अभी ये अपडेट निकल के आ रही है महाराष्ट्र के थाने से, जहां आप देख सकते हैं किस तरीके से वहां पर Dhruv Rathee की वीडियो चल रही है जहां स्क्रीन पर, और ये मेन रोड पर चल रही है।
प्यार का दरिया बहाना है जिससे नफरत और अविश्वास का सब कीचड़ हट जाए। तो इन चार चीजों को याद रखना, अपनी आवाज उठानी है, वोट करना है, दूसरों को वोट करवाना है और हंसना और प्यार फैलाना है।
ट्विटर पर भी Dhruv Rathee लगातार ऐसी वीडियोस डाल रहे हैं जिसके अंदर वो भारतीय जनता पार्टी के नेता को, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो भी बयानात निकल के आ रहे हैं उनको काउंटर कर रहे हैं। जी हाँ, शेयर करेंगे आपके साथ आगे अपडेट एलविश यादव के हवाले से। आपको याद होगा कैसे सांपों के जहर को बेचने के मामले में उनकी गिरफ्तारी हुई, फिर उनको बेल मिली, काफ़ी कुछ चला। अभी अपडेट निकल के आ रही है कि एलविश यादव की मुश्किलें जो है वो बढ़ने वाली है, क्योंकि ईडी ने जो है वो उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज कर लिया है और बहुत जल्द रिपोर्ट निकल के आ रही है कि उनको पूछताछ के लिए समन भी भेजा जाएगा। रिपोर्ट आपको पता होगा किस तरीके से सांपों के जहर को बेचने के मामले में एलविश यादव फंसे और उसके बाद जो है वो लगातार ऐसी अपडेट्स आ रहे थे कि एक से दूसरी जेल गए वो। अभी अपडेट आ रही है कि अब ईडी जो है वो उनके अकाउंट खंगालेगी, देखेगी कि वो जो सांपों के जहर को खरीद और बेच रहे थे क्या इसके पीछे सच्चाई है। ये सारी जांच अब होने वाली है, क्योंकि लगातार ये सवाल उठ रहा था कि माँ बाप की तरफ से तो कहना है कि मेरा बेटा जो है वो ऐसा नहीं जैसा दिखता है, यानी जैसे गाड़ियाँ महंगी महंगी, प्रॉपर्टी महंगी महंगी, तो कह रहा है ये कंटेंट के लिए वो करता था। लेकिन लगातार ऐसी लाइफस्टाइल पर एलविश यादव की बड़ा सवाल उठता रहा और अब ईडी की जब जांच होने वाली है, इसके अंदर जब पूछताछ होगी तो पता चलेगा कि सच्चाई क्या थी। साथ ही साथ अपडेट कंगना रनावत के हवाले से है। कंगना रनावत एक बयान के बीच जो है वो शहजादों के बारे में चर्चा करते हुए पहले तो राहुल गांधी के बारे में बोल दी, उसके बाद जब उन्होंने तेजस्वी यादव के बारे में बोलना था तो अचानक से तेजस्वी सूर्य निकल गया मुंह से।
इस तरह की एक बिगड़े हुए शहजादों की एक पार्टी है, चाहे वो राहुल गांधी हो जाए, चाहे जिनको चांद पे आलू उगाने हो, या तेजस्वी सूर्या हो जाए जो अपनी गुंडागर्दी करते हैं, मछली उछाल उछाल के खाते हैं।
मुझे क्यों तोड़ा?
अब देखिए, हमको बचपन से सिखाया गया है कि भाई अब मुंह मियाँ मिट्ठू नहीं बनते, यानी अपने मुंह अपनी तारीफ नहीं करते, अच्छा नहीं लगता है। अब देखिए कंगना रनावत को खुद ही आप सुनिए, कंगना रनावत क्या कह रही हैं।
चाहे मैं राजस्थान चली जाऊं, चाहे मैं बंगाल चली जाऊं, चाहे मैं दिल्ली चली जाऊं, चाहे मैं मणिपुर चली जाऊं, ऐसा लगता है कि जैसे मानो इतना प्यार, इतना सम्मान शायद मैं दावे से कह सकती हूँ, अगर अमिताभ बच्चन जी के बाद आज किसी को इंडस्ट्री में मिलता है तो वो मुझे मिलता है।
मैं कब हो गया ये? कब हुआ कब?
साथ ही साथ शेयर करते अपडेट जुड़ी हुई है भारतीय जनता पार्टी की नेता, हैदराबाद से भारतीय जनता पार्टी ने इनको खड़ा किया है, नाम है माधवी लता। इनकी एक वीडियो क्लिप काफी वायरल थी जिसके अंदर वो कभी डांस, कभी पतंग उड़ाना, कभी पतंग को काटना, इस तरीके की जो कहीं ना कहीं वो ए I am I am को कहीं ना कहीं निशाने पर ले रही थी, इस तरीके की हरकत करते हुए लोगों का ऐसा दावा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अभी बता दें कि सुर जो है वो बदले बदले नजर आ रहे हैं। अब हुआ ये कि हर जगह जा जा करके ये वोट मांग रही है और वहीं किसी शख्स ने इनसे ये पूछ लिया।
क्या आपको लगता है मुसलमान आतंकवादी हैं?
अब होना क्या था, जब सामने से काउंटर किया जाता है तो ऐसे लोग क्या जवाब देंगे, खुद सुनिए।
नहीं हो सकते। भारतीय मुसलमान कभी आतंकवादी नहीं हो सकते।
अब अनभक्तों का क्या किया जाए, वो बेचारे सन्नाटे में आ गए कि बोले तो बोले क्या, करे तो करे क्या, अब समझ नहीं आ रहा उनके भी, और बदले बदले सुर जो है वो नजर आते हुए दिखे। साथ ही साथ शेयर कर दे कि अनभक्तों के खेमे में काफी सन्नाटा है। इन खबरों को लेकर के अमूमन सन्नाटा ही होता है। वो कोई बाइकआउट नहीं चलाएंगे, वो कोई मुहिम नहीं चलाएंगे, वो कोई प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, कोई बजरंग दल का हो, कोई विश्व हिंदू परिषद का हो या भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हो, इन सब मामलों में नहीं बोलते और वो सन्नाटा है पूरा, वो भी दिख रहा है, गोदी मीडिया में भी सन्नाटा है, वो भी दिख रहा है। रिपोर्टें मैं पेश करना चाहूंगा, ऐसी कुछ बड़ी आ रही है जो आपके सामने शेयर करेंगे। अपडेट जो है वो पंजाब से निकल के आ रही है। बताया जा रहा है कि मंदिर के पुजारी ने एक जवान लड़के को, जो कि रेगुलर बेसिस पर मंदिर आना जाना करता था, उसे मौत के घाट उतार दिया और मारने के बाद उसकी बॉडी को हवन कुंड के अंदर जो है वो दफना दिया। अब वो बच्चा मंदिर आना जाना करता था, अब पिछले तीन दिनों से वो नहीं आ रहा था, घर वालों को चिंता हुई, मामला पुलिस के पास गया, इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला पुजारी ने जो है वो उस लड़के को मौत के घाट उतार दिया और अपना जुर्म भी कबूल कर लिया। अब जिस तरीके से ये अपडेट निकल के आ रही है, लोग ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या वजह हो सकती है, क्योंकि अभी तक वजह साफ नहीं है। यहाँ कहीं ना कहीं ये आशंका जाहिर की जा रही है कि ये ह्यूमन सैक्रिफाइस का मामला सामने आ सकता है, लेकिन पुलिस अभी जांच कर रही है, सीधे तौर पर यह बात सामने नहीं आई है कि क्या बलि चढ़ाई है उसने, क्या किया है, अभी ये साफ नहीं है, लेकिन इस तरीके की आशंका जाहिर की जा रही है। साथ ही साथ मामला बिजनौर से निकल के आया, अपडेट निकल के आई है कि एक 28 साल की computer teacher Komal coaching centre में पढ़ाती थी और प्रशांत कुमार नाम के, जो कि उनका एक्स स्टूडेंट रह चुका है, उन्होंने उनको प्रपोज किया जब कोमल ने उनके प्रपोजल को रिजेक्ट कर दिया तो प्रशांत कुमार ने उसको लोगों के सामने यानी क्लास के बीच में गोली मार करके उसकी हत्या कर दी।
रेणु जी क्या हुआ?
मैं थ्योरी पढ़ा रही थी, मुझे आवाज़ आई, मुझे लगा कि नीचे टायर वगैरह फटा है और मैं जब मैं क्लास में आई तो देखा तो इसकी हालत ऐसी हो रखी है।
जी हाँ, इस अपडेट पर जो सन्नाटा आपको पता चल रहा है उस सन्नाटे की वजह यही है क्योंकि जो आरोपी है वो नाम आप समझ सकते हैं कि आरोपी का नाम क्या है, जिस वजह से ये कोई भी हल्ला और हाय वेला नहीं मचा रहे अनभक्त, क्योंकि खबर ही ऐसी है, बोला जा रहा है कि ये BJP, ABVP, BJP IT cell, in fact मैं और ऐड करना चाहूँगा बजरंग दल, विश्व हिंदू परिषद, ये जो हिंदू संगठन के लोग होते हैं, ये इसमें पूरी तरीके से खामोश क्यों है? यहाँ लगातार ये पूछा जा रहा है कि क्योंकि आपको याद होगा किस तरीके से एक रिपोर्ट निकल के आई थी नेहा और फयाज की, कि कर्नाटका में जो है वो फयाज नाम के एक शख्स ने, जो कि कलीग था नेहा का, और नेहा जो है वो कांग्रेस काउंसलर की बेटी थी, तो जब नेहा को प्रपोज किया फयाज ने तो फयाज का प्रपोजल जो है वो रिजेक्ट कर दिया नेहा ने, तो उसके बाद जो है फयाज ने उसको मौत के घाट उतार दिया। इस तरीके के मीम्स चलने लगते हैं कि इसलिए नकार दिया क्योंकि अगर कर भी लेती एक्सेप्ट तो वो हाल कर देता उसका, सारी बातें चल रही थी। लेकिन अभी ये जो अपडेट निकल के आ रही है जहां बताया जा रहा है कि बिजनौर की है, कोमल नाम की एक कंप्यूटर टीचर को प्रशांत कुमार ने इसलिए मार दिया क्योंकि प्रशांत कुमार का जो प्रपोजल था वो कोमल ने रिजेक्ट कर दिया था, तो क्लास के बीच में ही गोली मार के उसकी हत्या कर दी। पूरी तरीके से सन्नाटा। यहाँ तक कि ये खबर सुनिए, हल्द्वानी की अपडेट है, बताया जा रहा है कि पत्नी को मौत के घाट उतार करके पति ने दो बेटियों को लेकर के फरार हो गया, पुलिस ने अभी गिरफ्तार किया। अपडेट लगभग एक महीने पुरानी है, लेकिन अभी क्योंकि गिरफ्तार हो गया है वो पति, तो अब पूरी जो गिठाएं हैं वो खुल रही हैं। बताया जा रहा है कि शख्स का नाम सौरभ है और इसने शादी करी अफसाना से। अफसाना ने अपना धर्म बदल करके अपना नाम आस्था कर लिया और उसके बाद बता, बताया जा रहा है कि कुछ सालों के शादी के बाद बच्चे हुए, बच्चे होने के बाद किसी मामले में विवाद हुआ और अभी अपडेट निकल के आई एक महीने पहले कि किस तरीके से सौरभ ने अफसाना यानी जो आस्था हो गई थी उसको मौत के घाट उतारा, दो बच्चियों को लेकर के फरार हो गया था, पुलिस ने अभी धर दबोचा है, बच्चियां सुरक्षित है, उस लड़के को गिरफ्तार कर लिया यानी सौरभ को गिरफ्तार कर लिया। लेकिन इस खबर पर ना कोई हंगामा है, ना कोई बहस है, ना कोई डिबेट है, ना कोई रिपोर्ट है, ना कोई हावेला कर रहा है, ना कोई हंगामा मचा रहा है। अब यही अगर कोई आरोपी मुसलमान होता तो लगातार न जाने वो क्या क्या चलाने लगते, किस लेवल का जिहाद चलता, न जाने डिबेट में किस तरीके से पैनलिस्ट को बेइज्जत किया जाता, मुस्लिम पैनलिस्ट को बुला बुला करके न जाने क्या क्या बुलवाया जाता, क्या क्या बोला जाता। तो ये सारी बातें सोशल मीडिया पर चल रही हैं कि इन अपडेट्स पर पूरी तरीके से शांति की वजह जो है वो आरोपी का नाम बताया जा रहा है। सोशल मीडिया की वायरल खबरों में आज के लिए इतना ही। अपनी राय सुझाव कमेंट में जरूर बताएं। मिलूंगा आप सभी से अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।